नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ शुभांगी सिंह और बंसल न्यूज की खास पेशकश में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है। इस कड़ी में आज हमारे साथ Dr Vinita Ramnani जुड़ गई हैं, जो बंसल हॉस्पिटल में consultant ophthalmic surgeon and glaucoma specialist हैं। डॉक्टर विनीता, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो आज हम बात करेंगे Glaucoma से कैसे करें आंखों का बचाव के बारे में, और जिसके बारे में जानकारी देंगी Dr Vinita Ramnani. साथ ही अगर आपकी भी आंखों से जुड़ी कोई समस्या है तो आप हमारे नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप इन पर कॉल कर सकते हैं और अपने सवालों के जवाब Dr Vinita Ramnani से जान सकते हैं। डॉक्टर विनीता, सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूंगी कि Glaucoma यानी कांच बिंदु होता क्या है?
जी बिल्कुल शुभांगी, जो जनवरी मंथ है इसको Glaucoma Awareness Month के रूप में मनाया जाता है और ये एक ऐसी आंखों की बीमारी है जिसमें मरीज को कुछ पता ही नहीं रहता है और धीरे-धीरे करके मरीज अपनी आंखों की रोशनी खोने लगता है। इसमें आंखों का दबाव बढ़ता है और देखने वाली नस जो है वो कमज़ोर होती है और अंत में वो नस सूख जाती है, जिसकी वजह से पेशेंट को अंधत्व का शिकार होना पड़ता है। और जो फील्ड में परिवर्तन होते हैं, मतलब मरीज को साइड साइड से दिखना कम होता है और अंत में वो बीच का भी दिखना बंद हो जाता है।
डॉक्टर विनीता, अगर बात करें इस बीमारी की तो इस बीमारी की जानकारी होना क्यों आवश्यक हो जाता है?
जैसा कि शुभांगी मैंने बताया कि इसमें अवेयरनेस इसलिए ज़रूरी है कि अगर हमने इस बीमारी को समय रहते पहचान लिया और उसका इलाज करवा दिया, जो बहुत आसान है, तो हम रोगी को अंधत्व से बचा सकते हैं। अर्ली डायग्नोसिस हुआ और प्रॉपर ट्रीटमेंट हुआ तो पेशेंट को हम नॉर्मल विज़न भी दे पाते हैं। पर क्योंकि इस बीमारी की अवेयरनेस नहीं है, मरीज को इस बीमारी के कई बार लक्षण नहीं दिखते हैं, तो इसलिए वो बीमारी अंत में पता चलती है जब मरीज ऑलरेडी अपनी 80 से 90 प्रतिशत या कई बार 100 प्रतिशत रोशनी खो देता है और उसके बाद वो अस्पताल में डॉक्टर के पास आता है। और अनफॉर्चुनेटली Glaucoma एक ऐसी बीमारी है जिसमें हम मरीज की खोई हुई रोशनी को वापस नहीं कर सकते, लेकिन हम मरीज की बीमारी की रोकथाम करके उसके विज़न को वहीं संभाल सकते हैं। जितना खोया है वो चला गया, लेकिन जो आगे बचाव ज़रूरी है कि जितना है उसको संभाला जा सके। इसलिए अवेयरनेस या जानकारी होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, और Dr Vinita से आप जुड़ सकते हैं अगर आपको भी आंखों से रिलेटेड कोई भी समस्या है, आंखों से जुड़ी कोई भी बीमारी है, तो आप सीधे डॉक्टर विनीता से जुड़ सकते हैं। हमारे नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप कॉल कर सकते हैं, डॉक्टर विनीता से सलाह ले सकते हैं। डॉक्टर विनीता, अगर बात करें Glaucoma की तो Glaucoma का जो खतरा है वो किन लोगों को होता है और किन लोगों को ज़्यादा होने की संभावना है?
शुभांगी, ये तुमने बहुत अच्छा सवाल पूछा क्योंकि सब लोग तो Glaucoma के बारे में जांच नहीं करा सकते या अवेयर नहीं हो सकते। तो कुछ हाई रिस्क ग्रुप कहलाते हैं जिनको इस बीमारी की जांच करवाना, जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला है 40 साल से बड़ी हुई उम्र। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है मोतियाबिंदु का खतरा बढ़ जाता है क्योंकि ये अंधत्व की नंबर टू बीमारी है। सबसे पहली बीमारी है मोतियाबिंदु जो बढ़ती उम्र के साथ में होती है और लगभग लगभग 60 परसेंट लोगों में देखी जाती है जो आँखों की नज़र कम होने से पीड़ित रहते हैं। सेकेंड नंबर पे आता है Glaucoma जिसमें कि उसका परसेंटेज है 12.8 परसेंट। जब रोशनी किसी की 40 साल के बाद कम हो रही है तो उनको करीबन 12 से 13 परसेंट चांसेस हैं कि Glaucoma हो सकता है और 60 साल के बाद ये ज़्यादा हो सकता है। तो 40 साल की उम्र के बाद सबको अपनी सालाना जांच करवाना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, अगर आपकी फैमिली में किसी को Glaucoma है, जैसे कि आपके पेरेंट्स को Glaucoma है, चाचा जी को, बुआ को, ये हेरिडिटरी ट्रेंड है, तो अगर आपके भाई या बहन को Glaucoma है तो आपको भी Glaucoma होने की संभावना बढ़ जाती है। तो उन लोगों को भी टेस्ट कराना चाहिए। और एक एंगल क्लोजर वैरायटी होती है जिसमें कि अगर वो समय रहते पहचाना तो लेज़र से हम इस बीमारी को आने से रोक सकते हैं। थर्ड होता है सेकेंडरी वैरायटी ऑफ Glaucoma जिसमें कि मरीज को कभी कोई चोट लगी हो, आंखों का कोई ऑपरेशन कराया हुआ हो, आंखों में सूजन हो जिसकी वजह से आंखों का प्रेशर बढ़ गया और सेकेंडरी Glaucoma हो गया। ये अक्सर एक आंख में होता है। और आखिरी है जो कहलाता है ड्रग इंड्यूस्ड, यानी कि कोई दवाइयों के सेवन से, जैसे कि स्टेरॉइड्स। स्टेरॉइड आमतौर पर अस्थमा वाले मरीज लेते हैं इन्हेलर के रूप में, या कई बार वो कैप्सूल्स लेते हैं या इंजेक्शन्स लेते हैं, तो भी वो आंखों का प्रेशर बढ़ा सकते हैं। अगर वो स्किन क्रीम लगा रहे हैं स्टेरॉइड की तो भी वो ख़तरनाक साबित हो सकती है। तो इसलिए स्टेरॉइड वाले पेशेंट्स अपनी आंखों की Glaucoma की जांच ज़रूर कराएं।
डॉक्टर विनीता, अगर बात करें इनिशियल सिम्टम्स की तो ऐसे क्या सिम्टम्स होते हैं जो बताते हैं कि कोई मरीज है जिसको Glaucoma हो गया है?
देखिए, शुरुआती कोई लक्षण नहीं होते हैं। मरीज को इस बीमारी का पता उनकी रेगुलर आई टेस्ट के दौरान होता है। मतलब वो अपने पढ़ने का चश्मे का नंबर चेक कराने गए, तब उनको पता चला कि उनकी आंखों का प्रेशर बढ़ा हुआ है और उनकी नसें कमज़ोर है और डॉक्टर उनको Glaucoma डायग्नोस करता है। पर कुछ मरीजों में, स्पेशली जो एंगल क्लोजर वैरायटी वाले मरीज होते हैं, उसमें आँखों का दबाव क्योंकि अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो आँखों में दर्द, सिर में दर्द, लाइट के चारों तरफ इंद्रधनुषी गोले यानी रंगीन रेनबो जैसा दिखना। कुछ पेशेंट्स को तो इतना सीवियर पेन होता है आँख में कि उनको वॉमिटिंग होने लगती है, क्योंकि जो नॉर्मल आँखों का प्रेशर होता है वो 10 से 20 मिलीमीटर होता है, तो वो अचानक से अगर 40, 50, 60 हो गया तो इतने हाई प्रेशर में मरीज को सर दर्द, वॉमिटिंग होने लगती है। और ऐसे में कई बार कंफ्यूजन भी हो जाता है मरीज को, वो ये सोच ही नहीं पाता है कि उसको जो सर में दर्द है और जिस तरीके की वॉमिटिंग या तकलीफ हो रही है वो शायद आंखों की वजह से है। तो ऐसे एक्यूट एंगल वाले मरीज जिनको इतना सीवियर अटैक आता है, कई बार वो जनरल डॉक्टर या न्यूरोलॉजिस्ट के यहाँ जाके भर्ती हो जाते हैं और फिर कई दिनों बाद उनको पता चलता है कि मुझे तो उस आंख से दिख भी नहीं रहा है। तब समझ में आता है कि जो अटैक हुआ था वॉमिटिंग का और हेडेक का, वो एक्चुअली में एंगल क्लोजर Glaucoma का अटैक था। तो अगर किसी मरीज को आंख में दर्द या सिर में दर्द है, उनके यहाँ फैमिली हिस्ट्री है Glaucoma की, तो वो अपनी आंखों की जांच जरूर करवाएं।
डॉक्टर विनीता, इसी बीच हमारे साथ कॉलर जुड़ गई हैं ग्वालियर से कविता। जी कविता, आप सवाल कर सकती हैं डॉक्टर विनीता से। कविता, आप सवाल कर सकती हैं डॉक्टर विनीता से।
अरे सब देखा जई तो जई तो जाना था हाँ मैं पे दिखा आंधरी हूँ। तुम्हें तो तुम्हें तो वो दिख रहा हो तो वो का दिख रहा हो तो?
डॉक्टर विनीता, अगर बात करें Glaucoma के रोगियों की तो किस तरह की जांचें Glaucoma के रोगियों की की जाती है?
जैसा कि शुभांगी मैंने बताया कि जो हमारा Glaucoma है वो बढ़ा हुआ प्रेशर है, तो जैसे हम ब्लड प्रेशर नापने के लिए एक मशीन यूज़ करते हैं, उसी तरह से आंखों का प्रेशर नापने के लिए भी मशीन होती है जिसका नाम है टोनोमीटर। जो टोनोमीटर है वो भी कई प्रकार के होते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि हमारा नॉर्मल प्रेशर 10 से 20 होता है और 21 मिलीमीटर मर्क्यूरी से बढ़ा हुआ प्रेशर Glaucoma की तरफ संकेत करता है। अब कई बार ये जो टोनोमीटर है अगर आपका प्रॉपरली कैलिब्रेटेड नहीं है या आपके असिस्टेंट ने उसको प्रॉपरली यूज़ नहीं किया, या जब हम आंखों का प्रेशर देख रहे थे मरीज ने अचानक से आंखें तेज बंद कर ली, तो वो गलत रीडिंग भी आ सकती है। इसलिए एक रीडिंग बढ़े हुए प्रेशर की Glaucoma नहीं कहलाती है। अब एक टोनोमीटर होता है जिसे हम कहते हैं नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटर, जिसमें कि वो आंख को टच नहीं करता है। होता बहुत सहूलियत से है, बच्चे का भी उसमें प्रेशर चेक कर सकते हैं, लेकिन उसमें एक हवा का बुलबुला आता है और कई बार जो रीडिंग है वो ज़्यादा आ जाती है क्योंकि आप आंख हिला देते हैं या ब्लिंक कर देते हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि एक रीडिंग बढ़ी हुई प्रेशर की Glaucoma न मानी जाए। अगर उसके साथ में देखने वाली नसें कमज़ोर हो रही है और उसमें फील्ड में परिवर्तन आ रहे हैं, तभी हम उन तीनों को मिला के Glaucoma कहते हैं। सिर्फ बढ़ा हुआ प्रेशर वो गलत रीडिंग भी हो सकती है जिसको दूसरे दिन या दूसरे टोनोमीटर से रीचेक कर सकते हैं, और जो फील्ड टेस्ट है या फिर जो ऑप्टिक नर्व की जांच है वो करने के बाद ही निर्णय लिया जा सकता है, क्योंकि Glaucoma एक लाइफ टाइम डिजीज़ है। मैंने देखा है कई बार एक एनसीटी की रीडिंग, मतलब नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटर की रीडिंग एक ज़्यादा आ गई और Glaucoma की दवाइयाँ शुरू हो गई, वो गलत है। इसलिए आप एक प्रॉपर टेस्ट कराएं, जैसे टोनोमीट्री है, फंडस एग्जामिनेशन है, पेरीमीट्री टेस्ट है, उसके बाद ही निर्णय लें कि Glaucoma है कि नहीं है। अगर है तो ये लाइफ लॉन्ग डिजीज़ है, जैसे मरीज बीपी की गोली खाता है वैसे ही उसको आंखों का प्रेशर कम करने के लिए भी आई ड्रॉप्स डालने रहते हैं।
बिल्कुल, तो जैसे Dr Vinita ने कहा कि आपको टेस्ट कराना ज़रूरी है, उसके बाद ही पता चलता है कि Glaucoma है या नहीं। और क्योंकि ये एक लाइफ टाइम बीमारी है, इसकी दवा लगातार चलेगी, लाइफ टाइम चलेगी, इसलिए पहले इसका टेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। आंखों का प्रेशर पहले देखा जाएगा, उसके बाद ही ये क्लियर होगा कि आपको Glaucoma है या नहीं। Dr Vinita, अगर बात करें Glaucoma की जो बीमारी है, क्या ये अलग-अलग तरह की होती है, इसमें भी टाइप्स होते हैं?
जी बिल्कुल, एक वैरायटी होती है जिसे हम बोलते हैं कॉन्जेनाइटल Glaucoma, मतलब जन्म से या बाय बर्थ या छोटे बच्चों का कांच बिंदु। तो ये हालांकि बहुत कम इंसिडेंस होता है, लेकिन इसको बोलते हैं ऑक्स आई, मतलब आप इसमें बच्चे की आंख इतनी बड़ी हो जाती है कि वो जैसे एक ऑक्स यानी बेल की आंख जैसी दिखती है। तो अगर कॉन्जेनाइटल Glaucoma है जो बहुत कम पाया जाता है, लेकिन उसमें पेरेंट्स को अवेयर होना पड़ता है कि अगर एक आंख लगातार बड़ी दिख रही है, काला घेरा जो होता है हमारी आंखों का, तो वो कॉन्जेनाइटल Glaucoma की तरफ संकेत कर सकता है। जो दूसरी वैरायटी मैंने बताई कि ओपन एंगल Glaucoma होता है, जिसमें पानी ले जाने वाला रास्ता तो खुला रहता है लेकिन आपकी आंखों का प्रेशर बढ़ता रहता है क्योंकि उसके रास्ते में कहीं ना कहीं डैमेज है। और एक होता है एंगल क्लोजर वैरायटी, जिसमें कि पानी का रास्ता ही सकरा यानी नैरो है, और इस एंगल क्लोजर वैरायटी में लेज़र किया जाता है जिससे कि वो रास्ता खोला जाता है। और एक होता है सेकेंडरी वैरायटी ऑफ Glaucoma, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि वो किसी वजह से हुआ, चोट लगी या स्टेरॉइड्स लिए या कोई ऑपरेशन हुआ, तो उसके बाद जो हुआ वो सेकेंडरी Glaucoma कहलाता है। जैसे डायबिटिक पेशेंट्स हैं उसमें एक किस्म का Glaucoma होता है जिसे हम नियोवास्कुलर Glaucoma कहते हैं। तो कुछ हाई रिस्क ग्रुप्स हैं जिनको ज़्यादा Glaucoma होता है, उसमें डायबिटीज़ भी एक है, या जिन लोगों ने रेटिना की सर्जरी कराई हुई है। तो ये अलग-अलग किस्म के ग्लोकोमास इसलिए इम्पॉर्टेंट हैं क्योंकि सबका ट्रीटमेंट अलग-अलग तरीके से होता है।
बिल्कुल Dr Vinita, इसी बीच हमारे अगले कॉलर नागदा से जुड़ गए हैं उपेंद्र जी। उपेंद्र, आप सवाल कर सकते हैं Dr Vinita से।
डॉक्टर साहब, मेरे को है ना दो महीने से ये राइट साइड में ना धुंधला धुंधलापन नजर आ रहा है।
आपकी उम्र कितनी है सर?
हाँ मेरी है सिक्सटी फाइव है।
सर 65 इयर्स की उम्र में कम दिखने का मुख्य कारण मोतियाबिंदु होता है। प्लीज़ आप अपनी आई टेस्ट कराएँ कि कहीं आपको मोतियाबिंदु तो नहीं डेवलप हो रहा है।
अच्छा।
जब आप आई डॉक्टर के पास जाएँगे तो वो आपकी नज़र और चश्मे का नंबर चेक करेंगे, फिर आँख में दवाई डाल के वो आपकी रेटिना टेस्ट भी करेंगे और मोतियाबिंदु है कि कोई और बीमारी है वो निश्चित करके ही पता चल पाएगा।
बिल्कुल, डॉक्टर विनीता, अगर बात करें किस तरह से इस ग्लूको, Glaucoma जो है इसको रोका जा सकता है, क्योंकि ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि इस बीमारी के मरीजों को नुकसान ना पहुंचे?
बिल्कुल शुभांगी, ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि जैसे हमने शुरू में ही बताया कि इस बीमारी की रोकथाम की जा सकती है। तो रोकथाम करने के लिए जो पहला कदम है, जैसे कि जनवरी मंथ जो है वो Glaucoma awareness month के रूप में मनाया जाता है, जिसमें कि हम इस बीमारी के बारे में जानकारी देते हैं। लोगों को ये जानकारी है कि मोतियाबिंदु है, उसमें नज़र कम हो रही है और वो ऑपरेशन से वापस लौट आएगी, तो वो कई बार अपने इलाज को डीले करते हैं, लेकिन Glaucoma के मरीजों को ऐसा करना खतरनाक साबित हो सकता है। तो इसलिए Glaucoma और कैटरेक्ट दोनों में डिफ्रेंशिएशन ज़रूरी है क्योंकि दोनों बढ़ती उम्र के साथ कम दिखने वाली बीमारियां हैं। दूसरा जो अवेयरनेस के साथ साथ इम्पॉर्टेंट है कि आप रूटीन एग्जामिनेशन ज़रूर कराएं। ऐसा माना जाता है कि 40 साल के बाद हम सबको अपनी सालाना जांच कराना चाहिए। अगर हम एक साल में एक बार नहीं करा पाते हैं तो कम से कम दो साल में एक बार अपनी रूटीन आई टेस्ट कराएं। लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी चश्मे की दुकान पे जाएं और अपना बस चश्मे का नंबर चेक करा के आ जाएं। आपको पूरी आई टेस्ट एक अच्छे आंखों के डॉक्टर से करानी है जो आपकी आंखों का प्रेशर भी देखे और आपकी रेटिना टेस्ट भी करे। और थर्ड, आप इग्नोर ना करें कई बार, क्योंकि इसमें कोई दर्द, कोई लक्षण नहीं होता है, तो मरीज को लगता है कि मुझे तो कोई बीमारी ही नहीं है तो फिर मैं क्यों इलाज कराऊं। पर अगर समय रहते उन्होंने इलाज नहीं कराया, जब बाद में आएंगे तो तब बड़ी परेशानी हो जाएगी। तो इसलिए आप अपने डॉक्टर का कहना मानें। और चौथी चीज़ ये है कि जैसा मैंने बोला कि एक सिंगल रीडिंग बढ़ी हुई Glaucoma नहीं होती है, तो प्लीज़ आप कंफर्म करें कि आपको Glaucoma है कि नहीं है, और अगर है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह से आई ड्रॉप्स या ऑपरेशन या लेज़र जो भी सलाह दे रहे हैं आप उसको ज़रूर मानें।
बिल्कुल, तो जैसे डॉक्टर विनीता ने सलाह दी है कि हमें 40 साल की उम्र के बाद एक रूटीन चेकअप तो कराना चाहिए, आई टेस्ट कराना चाहिए, वो भी किसी डॉक्टर से कराना चाहिए, ना कि चश्मे की दुकान पे जाकर। डॉक्टर विनीता, इसी बीच हमारी अगली कॉलर जुड़ गई हैं आकांक्षा रायपुर से। जी आकांक्षा, आप सवाल कर सकती हैं डॉक्टर विनीता से।
मैम आप दोनों को नमस्ते। मैम हमें ये पूछना है कि हमारी सिस्टर की एज थर्टी सेवन ईयर्स है अभी।
जी नमस्कार।
मैम उनको राइट वाली आई में जो स्फेरिकल नंबर मिला है दूर का मैम वो माइनस चार है और पास का स्फेरिकल नंबर माइनस पौने तीन है। और मैम लेफ़्ट आई में दूर का माइनस सवा दो है और पास का माइनस एक है। तो मैम इस नंबर को प्लीज़ आप जो नियर विजन वाला नंबर है मैम पास का उसको आप प्लीज़ प्लस में कन्वर्ट करके बता सकते हैं क्या ये कितना होगा? क्योंकि मैम ये नंबर बार बार चेंज होता है तो समझ नहीं आता मैम प्लस के हिसाब से कितना है।
देखिए, जो हमारा दूर का नंबर है वो हमारी आँखों की बनावट की वजह से है और वो 37 इयर्स पे नहीं बदलेगा।
मैम।
आपने जैसा बताया कि राइट का जो आपका नंबर है माइनस फोर है और लेफ़्ट का जो नंबर है वो है आपका minus two point seven five. अब ये जो दूर का नंबर है ये आपका कांस्टेंट यानी सेम रहेगा, क्योंकि 40 साल की उम्र पे आते आते हमको प्लस वन का नंबर रहता है, तो हमारी जो दूर की माइनस की डिजिट्स हैं उसमें प्लस वन जुड़ेगा, यानी माइनस फोर में अगर प्लस वन जुड़ेगा तो माइनस थ्री बचेगा। तो मेरा कहने का औचित्य ये है कि आपको जो भी दूर का नंबर है वो प्लेस टू प्लेस वेरिएशन होगा, पॉइंट फाइव कम या ज़्यादा बता सकता है अगर आप डॉक्टर बदल रहे हैं या जगह बदल रहे हैं। प्लस वन चालीस साल की उम्र पे आता है, प्लस टू पचास साल की उम्र में आता है। ये हमारे एज के अकॉर्डिंगली पढ़ने का नंबर आता है, लेकिन हमारे पास अगर ऑलरेडी माइनस नंबर है तो वो माइनस और प्लस कई बार ज़ीरो हो जाते हैं और कई बार अगर माइनस फोर है तो बचा हुआ प्लस टू मिलके माइनस टू रीडिंग नंबर आ जाता है।
बिल्कुल, तो डॉक्टर विनीता ने जो सलाह दी है आकांक्षा, आप उसका पालन करें। और वीरेंद्र हमारे साथ जुड़ गए हैं धार से, हमारे अगले कॉलर। जी वीरेंद्र, आप सवाल कर सकते हैं।
हाँ मैम ये क्या मेरे को क्या है कि पास में के थोड़ा सा दिखता कम है मतलब यानी कि तीन फीट की दूरी तक में मुझे कम दिखता है।
एज क्या है सर आपकी?
हाँ मेरी फोर्टी नाइन।
सर जैसा कि मैंने अभी प्रीवियस कॉलर को भी बताया कि हम सबको 40 साल के बाद मांसपेशियां कमज़ोर होने की वजह से एक चश्मा लगता है जिसे प्रेस्बायोपिया या रीडिंग ग्लास कहते हैं, और ऑन एन एवरेज ये अगर आपको कोई दूर का नंबर नहीं है तो प्लस वन आपको पढ़ने का चश्मा 40 साल पे, 45 पे आपको प्लस वन पॉइंट फाइव और 50 पे प्लस टू, यानी कि हर पाँच साल में आधा नंबर बढ़ेगा। तो आपको 49 इयर्स पे सर रीडिंग नंबर लगाना कंपलसरी रहेगा।
डॉक्टर विनीता, ऐसा माना जाता है, अक्सर कहा जाता है कि Glaucoma की सर्जरी नहीं हो सकती या ऑपरेशन नहीं हो सकता, ये एक मिथ है या ये एक रियलिटी है?
बिल्कुल शुभांगी, आँखों से जुड़ी हुई बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं और उसमें एक ये बहुत बड़ी भ्रांति है कि कांच बिंदु का इलाज अभी क्यों कराना, Glaucoma का इलाज ऑपरेशन से नहीं होता है। तो मैं ये दोनों चीज़ों को खारिज करती हूँ और ये बताती हूँ कि ये मिथ है। इसका फैक्ट यही है कि समय रहते आपके Glaucoma का इलाज होना बहुत ज़रूरी है और अगर दवाइयों से और लेज़र से आपका आँखों का प्रेशर कंट्रोल नहीं है या आपका Glaucoma बढ़ता चला जा रहा है तो फिर उसको ऑपरेशन से ही ठीक किया जा सकता है। और जैसा कि मैं बार बार बोल रही हूँ कि ये ओल्ड एज की बीमारी है जिसमें मोतिया बिंदु भी और कांचिया बिंदु भी एक ही एज में होते हैं, तो कई बार एक पेशेंट में दोनों बीमारियाँ एग्जिस्ट करती है। थोड़ा सा विज़न उनका कैटरेक्ट से भी कम होता है और थोड़ा सा Glaucoma से भी। तो मेरा जैसे मानना है कि दो ऑपरेशन अलग अलग करने से अच्छा है कि कंबाइंड मोतिया बिंदु और कांचिया बिंदु का ऑपरेशन किया जा सके। तो ये बिल्कुल भ्रांति है। अगर आपका डॉक्टर आपको Glaucoma की सर्जरी एडवाइस कर रहा है तो बिल्कुल करवाना चाहिए।
बिल्कुल, तो डॉक्टर विनीता हमारी अगली कॉलर शुजालपुर से जुड़ गई हैं। जी, आप सवाल कर सकती हैं डॉक्टर विनीता से।
Hello good afternoon ma'am Neha बात कर रही थी।
जी गुड आफ्टरनून।
मैम मेरे ब्रदर हैं विकास श्रीवास्तव और अभी हमने उनको भोपाल में डॉक्टर लाले मैम जो लोले डॉक्टर लाले तारे हैं मनीषा मार्केट पे जो देखते हैं उनको दिखाया था। मतलब वो हमारी फैमिली मतलब डॉक्टर ही हैं। मेरा भी उनसे आई टेस्ट चलता है बट भैया को अभी क्या भैया को चश्मा वगैरह कुछ भी नहीं था बट उनको आंखों में रेड सा है लेफ्ट आई में एक रेड का आ, मतलब आंखों में ब्लड का क्लॉट जैसा है। तो अभी आपका मैं सीरियल देख रही थी मतलब ये आपका एपिसोड देखा मैंने इसमें Glaucoma के बारे में बताया। तो ऐसा कोई Glaucoma वगैरह तो नहीं है ना उनको? मतलब उनको कोई ऐसा सिम्टम नहीं हो?
रेड स्पॉट होना Glaucoma नहीं होता है। Glaucoma का जैसे मैंने बताया कि कोई लक्षण नहीं होते हैं। रेड स्पॉट आने के कई सारे कारण होते हैं कि आपको आंखों में एलर्जी हो रही है, कभी हल्की सी आपने आंख दबा दी है या चोट लगी है कोई, या बहुत ज़ोर से छींक दिया तो रेड स्पॉट आ जाता है। और अगर आपने डॉक्टर को दिखाया है तो डॉक्टर ज़रूर सुनिश्चित करता है कि आपको एक्चुअली आंखों में बीमारी क्या है और उसके हिसाब से ट्रीटमेंट देता है। जहाँ तक रेड स्पॉट का सवाल है वो Glaucoma की निशानी नहीं है।
बिल्कुल, तो डॉक्टर विनीता, जैसा कि आपने भी बताया कि Glaucoma की जो सर्जरी है यानी ऑपरेशन जो है वो बिल्कुल भी मुझे लगता है एक मिथ है लोगों के मन में और इसकी सर्जरी पॉसिबल है। अंत में आप जितने भी Glaucoma के हमारे मरीज़ ये आ, हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं उनको क्या संदेश देना चाहेंगी?
आ, मेरा हर उस मरीज को ये संदेश है कि आप किसी भी बीमारी की डायग्नोसिस के लिए बहुत जल्दबाजी नहीं करें। आपके जो सिम्टम्स हैं वो आप डॉक्टर को ज़रूर बताएं और उसकी अगर डॉक्टर आपको कुछ जांचों की सलाह देता है तो आप उन चीज़ों को समझें और अगर वो कहता है कि आपको Glaucoma है तो प्लीज़ आप उसको इग्नोर ना करें और आ, उसका समय रहते इलाज कराएँ। और जैसा मैंने बोला कि आप एक रूटीन सालाना अपना आई टेस्ट ज़रूर कराएँ, क्योंकि Glaucoma जो है वो एसिम्टोमेटिक डिजीज़ है, मतलब ना कोई लक्षण है पर फिर भी ये आपकी नज़र को चुपके से चुरा लेगा। तो ये स्नेक थीफ माना जाता है और इस थीफ से बचने का सबसे बढ़िया उपाय है कि आप उसको समय रहते पहचानें और फिर उसका इलाज करा लें ताकि आप अंधत्व से बचें। एक ये मिथ है कि डॉक्टर ज़बरदस्ती डायग्नोस करता है, तो डॉक्टर को आपकी डायग्नोसिस जल्दी करने में फ़ायदा आपको ही है। मुझे नहीं लगता कि किसी भी डॉक्टर को बीमारी देने का शौक़ है। बीमारी पहचान के इलाज करवाना ही डॉक्टर का मेन उद्देश्य रहता है। और अगर कई बार ऐसा होता है कि हमने Glaucoma की दवाई लिखी और कभी Glaucoma की दवाई से थोड़ा सा रेडनेस आंख में आए, क्योंकि कई बार दवाइयों की रिएक्शन हो सकती है, तो वो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। और हर साल अपनी रूटीन टेस्ट के अलावा जो Glaucoma के मरीज हैं उनको तो हर दो या तीन महीने में दिखाना है कि उनका Glaucoma कंट्रोल है कि नहीं है। प्रेशर चेक कराना, फील्ड टेस्ट कराना या ओसीटी कराना, ये टेस्ट होते हैं जिसके ज़रिए वो पता कर पाते हैं कि आपका Glaucoma कंट्रोल्ड है कि नहीं है। Glaucoma पहचानना और फिर Glaucoma को कंट्रोल में रखना, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। तो इसलिए आप Glaucoma एक्सपर्ट के पास ही जाइए। अगर आपको कोई आई टेस्ट में ये बोलता है कि आपको Glaucoma है तो बिल्कुल आप अपनी सिटी के किसी Glaucoma एक्सपर्ट को ज़रूर दिखाइए। जैसा कि मैंने बताया कि ये लाइफ लॉन्ग डिजीज़ है, तो जल्दबाजी डायग्नोसिस में मत करिए।
जी। जी Dr Vinita, आप हमारे कार्यक्रम में आई और आपने इतनी सारी सलाह दी Glaucoma के लेके जो एक मिथ था लोगों के मन में कि उसकी सर्जरी पॉसिबल नहीं है, वो भी इस बारे में भी आपने हमें जानकारी दी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर, साथ ही बताएंगे उसके उपाय। दीजिए इजाजत, नमस्कार।